हेलो स्टूडेंट्स, हमने B S C B A का मैथ्स डायनेमिक स्टार्ट करा था, जिसका हमने चैप्टर नंबर सेकंड स्टार्ट करा था। चैप्टर नंबर सेकंड का जो Relative Motion है उसका हमने एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट कर लिया था। एग्जाम्पल नंबर सेकंड हम इसका स्टार्ट करते हैं। क्या है, अब पर्सन जो है गोइंग कहाँ जा रहा है, गोइंग ईस्टवर्ड, ईस्टवर्ड जा रहा है विद वेलोसिटी 4 किलोमीटर पर आवर। तो पहले हम बना लेते हैं, मैंने आपको सबसे कल बताया था जो लेक्चर में कि पहले हम इसके एक्सिस बनाएंगे। अब यहाँ पर ईस्टवर्ड डाउन मतलब आपको पता होना चाहिए ईस्ट वेस्ट नाउ, अ, सो, साउथ और वे-, ईस्ट, ईस्ट वेस्ट साउथ और नॉर्थ, ठीक है, ये चीज़ें पता होनी चाहिए। पर्सन कहाँ जा रहा है, ईस्ट की तरफ जा रहा है 4 किलोमीटर। देखो डायग्राम में सब कुछ छिपा है इसका, अगर आपको चीज़ें क्लियर हो गई हैं उसके अलावा क्वेश्चंस में कुछ नहीं है। पर्सन कहाँ जा रहा है, गोइंग ईस्टवर्ड, ठीक है जी। हमें बताना है, फाइंड करना है एक विंड अपीयर टू ब्लो। कहता है कि हवा चल रही है, आदमी जा रहा है इधर सैर कर रहा है, ठीक है, ईस्ट की तरफ। हवा कहाँ से आ रही है, विंड अपीयर, अपीयर में सो रहा है शो होना, इस चीज़ को ध्यान रखना। अपीयर मिस अपीयर हो रही है, एक्चुअल नहीं पता हमें कहाँ से आ रही है, अपीयर हो रही है। कहाँ से अपीयर हो रही है, to blow directly from north. वो कहता है कि ऐसे अपीयर हो रही है कि वो नॉर्थ से आ रही है हवा, ठीक है। ही डबल his speed, अब हवा चल रही है, बंदा क्या करता है, अपनी स्पीड को डबल कर देता है। और जो वाइड है, वाइंड है, पहले यहाँ तक देखो एक क्वेश्चन खत्म है, यहाँ एक क्वेश्चन खत्म है। कहता है कि एक पर्सन ईस्ट की तरफ जा रहा है, हवा नॉर्थ से आ रही है, काम खत्म। अब दूसरा केस क्या हुआ कि जैसे ही उसने अपनी स्पीड डबल करी, जैसे ही बंदे ने अपनी स्पीड डबल करी, पहले 4 थी, बंदे ने 8 कर दी, तो हवा कहाँ से दिखाई देने लगी, हवा appear to come. Appear means होता है कि हमें सो, हमें लग रहा है, एक्चुअल नहीं पता हमें कहाँ से आ रही है, अपीयर हो रही है। रिलेटिव में हम क्या करते हैं, जब भी मैंने आपको कल बताया था रिलेटिव की बात करते हैं तो जिसकी बताते हैं उसकी एक्चुअल की बात करते हैं, और जिसके विद रिस्पेक्ट टू बात करते हैं उसकी हम अपीयरेंस या रिवर्स की बात करते हैं, ठीक है। अपीयरेंट क्या है, उसकी रिवर्स वेलोसिटी क्या है। तो अब क्या होता है, अब देखो इसमें क्या है, एक पर्सन गोइंग ईस्टवर्ड यहाँ से जा रहा है, यहाँ से हवा आती दिखाई देती है, तो हम देखते हैं पहले पार्ट में, फिर जाएंगे सेकंड पार्ट में। हाँ जी, हम यहाँ सॉरी स्टेटमेंट पढ़ते हैं from north east. North east कौन सा होता है, ये वाला, ये नॉर्थ ईस्ट है, ये नॉर्थ ईस्ट है। सेकंड केस में हवा यहाँ से आनी शुरू हो गई है, ये डायग्राम यहाँ से दिखा रखा है। तो हम पहले फर्स्ट से देखते हैं।
वो कहता है take W O E, W O E क्या है आपका, एक्स एक्सिस है, और एस ओ एन क्या है, वाई एक्सिस है। अब अपीयरेंट है तो हमें इसकी एक्चुअल वेलोसिटी लेनी पड़ेगी। हवा इधर जा रही है, ये, अ, हवा इधर जा रही है, आदमी इधर जा रहा है, हमने मान ली कि वी क्या है, उसकी एक्चुअल वेलोसिटी है विंड की। ओके, एक्चुअल मान लेते हैं कि वो कहाँ से आ रही है, साउथ ईस्ट से आ रही है, ठीक है, अ, इस साउथ से आ रही है। तो, अ, and suppose it blow in a direction, वो इस तरह से कि वो एक्सिस एक्सिस के साथ थीटा एंगल बना रही है। ये तो हमें अपीयर हो रही है, मान वो जैसे आदमी चल रहा है वो सोच रहा है, अपीयर कर रहा है कि उसकी वेलोसिटी यहाँ जा रही है, उसकी जो ब्लो है, अ, वाइंड विंड है अपीयर हो रही है नॉर्थ के डायरेक्शन में, लेकिन मान लिया कि एक्चुअल में क्या है, जो वाइंड विंड है वो सोर्थ साउथ ईस्ट से आ रही है और वो ईस्ट के साथ थीटा एंगल बना रही है, ठीक है जी। तो क्या होता है, it suppose it blows in a direction making an angle theta south to east, ठीक है, एन साउथ से ईस्ट की तरफ वो थीटा एंगल बना रहा है। South of east, south of east का मतलब क्या होता है, ऑफ ईस्ट, अगर ईस्ट ऑफ साउथ होता तो वो साउथ के साथ थीटा एंगल बनाता, साउथ ऑफ ईस्ट है तो वो ईस्ट के साथ थीटा एंगल बनाएगा। And actual velocity wind is resultant. तो देखो हमें क्या निकालना होता है, we cos theta. तो एक्चुअल वेलोसिटी किसकी होगी, एक्चुअल वेलोसिटी होगी विंड की, किसके इक्वल होगी, जो हम एक्चुअल की बात करते हैं, एक्चुअल वेलोसिटी किसके इक्वल होगी विंड की, वो होगी कि किसकी एक्चुअल वेलोसिटी, किसकी एक्चुअल वेलोसिटी आपकी पर्सन की, और प्लस में रिवर्स वेलोसिटी किसकी, विंड की। तो देखते हैं इस चीज़ को कैसे है, हर क्वेश्चन में हमने यही करा था। देखो मैं आपको फर्स्ट अगर एग्जांपल बताऊं तो हमने इसमें यही करा था कि जब भी हमने बताना होता है, रिलेटिव बताना होता है, तो क्या बात करते हो, जिसकी बतानी होती है। देखो जैसे ये था, हमने इसमें स्टोन की बतानी थी विद रिस्पेक्ट टू ट्रेन बतानी थी, तो क्या निकालोगे, एक्चुअल वेलोसिटी ट्रेन की, वो कितनी थी, we cos theta थी, जो ये एक्चुअल वेलोसिटी हमने मानी थी इसके साथ थीटा किसके इक्वल होनी थी, ये होनी थी एक्चुअल वेलोसिटी स्टोन की, एक्चुअल वेलोसिटी स्टोन की माइनस में रिवर्स सॉरी प्लस में रिवर्स वेलोसिटी किसकी, ट्रेन की। यही चीज बताई थी, यही फॉर्मूला आपने हर एक में यूज करना है। तो इसमें भी यही है। तो किसका निकालोगे, किस क्या बताना है, हमने बताना है in what in what direction and what velocity wind blow, किस डायरेक्शन में विंड ब्लो कर रही है, तो वही है। तो हमने बतानी है आदमी की किसके विद रिस्पेक्ट टू, उसकी विंड के विद रिस्पेक्ट टू मान लिया तो क्या होगी, विंड की actual velocity is equal to किसकी, आदमी की एक्चुअल वेलोसिटी प्लस में रिवर्स वेलोसिटी किसकी, रिवर्स वेलोसिटी किसकी होगी आपकी, रिवर्स वेलोसिटी किसकी होगी आपकी? विंड की। तो निकाल रखा है, देखो क्या क्या, एक्चुअल वेलोसिटी पर्सन की, इसके अलोंग मूव कर रहा है फोर है। अपीयरेंट वेलोसिटी विंड की, विंड कहाँ से आ रही है? इस डायरेक्शन से आ रही है, ओ इस इधर से आ रही है वाई एक्सिस की तरफ, तो एक्सिस की तरफ ओ इस डायरेक्शन में विंड कितनी होगी? जीरो। एक्चुअल वेलोसिटी विंड की है कितनी? वी, ये थीटा एंगल बना रही है तो we cos theta. तो we cos theta इन्होंने डायरेक्ट लिखा हुआ है, ये आया कैसे? एक्चुअल वेलोसिटी ऑफ विंड की होती क्या है? Actual velocity of wind is equal to actual velocity person plus में अपीरेंट वेलोसिटी विंड की, ठीक है। अपीरेंट वेलोसिटी ऑफ विंड की अगर मैं इस डायरेक्शन की बात करूं, ठीक है, अपीरेंट वेलोसिटी विंड की इसी उसी डायरेक्शन की बात करनी है। तो जैसे हमने क्या करा था, जब we cos theta, तो वेलोसिटी ऑफ स्टोन की बताई थी इसके अलोंग और रिवर्स वेलोसिटी ट्रेन की बताई थी उसी डायरेक्शन के अलोंग। तो यहाँ पे कितना आएगा, अगर मैं इस एक्सिस की बात करूँ तो इसके अलोंग पहले इसके ले लिया कि जो ये एक्चुअल वेलोसिटी विंड की इसके अलोंग कितनी है, ये इसके साथ थीटा एंगल बना रहा है तो v cos theta is equals to किसके प्लस में एक्चुअल वेलोसिटी विंड पर्सन की प्लस में रिवर्स वेलोसिटी विंड की इसी के अलोंग। तो रिवर्स वेलोसिटी इसकी के अलोंग कितनी है? जीरो, तो यहाँ से आपका ये निकल गया, ये तो काम हो गया, ये तो पहला केस खत्म है, ठीक है जी। अब केस सेकंड पे जाते हैं कि जैसे ही आदमी अपनी स्पीड डबल करता है तो वो कहाँ से हवा आनी स्टार्ट होती है? नॉर्थ ईस्ट से। देखो when the man double his speed, जैसे ही आदमी ने अपनी स्पीड डबल करी है तो एक्चुअल वेलोसिटी पर्सन कितनी होगी? इतनी होगी, ठीक है। Let u be the apparent velocity, मान लिया कि यू कहाँ क्या होगी, उसकी अपरेंट वेलोसिटी है विंड की अलोंग ओ ए, ओ ए के अलोंग you उसकी क्या है, अपीयर है, मतलब मान रहे हैं कि अपरेंट वेलोसिटी उसकी ये है। तो ये एंगल आपका इसमें कैसे निकलेगा, देखो इस चीज को, ये इसमें कैसे देखो, देखो लेट अब you wind along किसके अलोंग जा रहा है, ओ ए जा रहा है। ओ ए के अलोंग मतलब कि कहाँ से जा रहा है, इसके साथ ये एंगल कितना बनेगा, south of west, south of west ले रहे हैं। ये क्या करता है, इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, मतलब जैसे इस एक्सिस के बीच नॉर्थ और ईस्ट के बीच कितना एंगल है, 90, ये 90 है। तो अगर मैं इसको, ये क्या कर रहा है, ये वेलोसिटी जो है वो किसके बीच में ले रखी है, साउथ ऑफ वेस्ट के बीच में ले रखी है, तो मतलब वो इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। तो ये पूरा एंगल 90, तो ये भी 45, ये भी 45, ये 90 और ये पूरा एंगल कितना हो जाएगा 135। अब देखते हैं क्या कर रखा है। एक्चुअल वेलोसिटी विंड की निकालने के लिए is the resultant of apparent velocity of wind plus में actual velocity of person. Therefore v is the resultant, v किसका रिजल्टेंट होगा, वी तो हमने क्या ले रखी है, ये अपीरेंट मान रखी है, वी हमने क्या ले रखी है, क्योंकि उसने बोल रखा था कि जैसे ही वो अपनी स्पीड को डबल करता है तो जो हवा है वो कहाँ से आती दिखाई देती है, नॉर्थ ईस्ट से। हवा नॉर्थ ईस्ट से आती दिखाई देती है। हवा ये रही, ये रही, ये चीज़ कर रखी है, ठीक है। और ये इसके साथ, ये इसकी अपीरेंट है, दिखा बता रखा है, मान लिया कि वो you velocity है जो अपीयरेंट दिखाई दे रही है। तो वी क्या ले लिया, ये कैपिटल वी है, वी रिजल्टेंट है, तो वी कोस थीटा, तो इन्होंने यही कर रखा है, वी कोस थीटा किसके अलोंग बता रहा है, अगर मैं इसके अबाउट बताऊं, किसके अबाउट, इसके, इस एक्सिस के अबाउट, इस चीज़ को ध्यान से समझना, आपकी बुक में डायरेक्ट कर रखा है, मैं देखती हूँ। वी क्या है, रिजल्टेंट वेलोसिटी है। किसकी रिजल्टेंट वेलोसिटी है, आदमी की, सॉरी we किसकी है, विंड की रिजल्टेंट वेलोसिटी है। रिजल्टेंट वेलोसिटी है ना, जो एक्चुअल वेलोसिटी है वो मान रखी है कि वो वी है, जो इसके साथ, इस एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है, थीटा। तो क्या होगा, we cos theta किस, किसके इक्वल होगा, इक्वल टू एक्चुअल वेलोसिटी किसकी, एक्चुअल वेलोसिटी किसकी, मैन की, इस डायरेक्शन में। अगर मैं ओई के अबाउट बता रही हूँ, ओई के अबाउट पहले तो एक्चुअल वेलोसिटी किसकी, विंड की, is equal to actual velocity man की एट, प्लस में रिवर्स वेलोसिटी किसकी, विंड की। विंड कहाँ से जा रही है, ये रही इसकी, ये इसके साथ कितना एंगल बना रही है, वन थर्टी फाइव डिग्री। तो प्लस में रिवर्स लेते हो ना आप इसकी, रिवर्स के लिए क्या होगा, माइनस होगा, तो माइनस, तो अपीरेंट वेलोसिटी किसकी, अपीरेंट वेलोसिटी इसकी है ओई के लोंग, ये इसी साइड में मूव कर रही है, तो ये कितना एंगल बनाएगी आपके पास, ये बना रही है प्लस में you cos one thirty five degree. तो अब क्या है, अब वही सेम है, अब किसके अलोंग रिजोल्व कर दिया, ओ एस के अलोंग रिजोल्व कर दिया। पहले इन्होंने ओ ई के अलोंग करा, एक एक्स एक्सिस के अबाउट करते हैं और एक ओ वाई के अबाउट करते हैं, अब इन्होंने ओ एस के अबाउट कर दिया। अगर मैं इसको ओ देखो, इसके अगर ये चीज़ है, ये चीज़ है, ये ई है, ये ओ है, ये एस है, यहाँ पर ये वी इसकी रिजल्टेंट वेलोसिटी है, वी रिजल्टेंट वेलोसिटी है किसकी, सॉरी we इसकी एक्चुअल वेलोसिटी है विंड की, जो ओई के साथ थीटा एंगल बना रही है। तो क्या होता है रिजल्ट, तो वी कोस थीटा, दोबारा से देखते हैं, एक्चुअल वेलोसिटी मैन की इसके अलोंग कितनी थी, आठ, प्लस में अपीरेंट वेलोसिटी विंड की इसी के अलोंग, अपीरेंट वेलोसिटी विंड की इसी के अलोंग, विंड कहाँ है, इधर जा रही है, तो ये इसके साथ कितना एंगल बना रही थी, प्लस में कितना बना रही थी, you cos one thirty five, plus अब किसके ओ एक्स के अबाउट रिजोल्व करोगे तो इसमें कितनी है एक्चुअल वेलोसिटी, इसके अलोंग कितनी हो जाएगी, जीरो, इसमें तो जीरो हो जाएगी, पर्सन की इसके अलोंग जीरो हो जाएगी, और और उसके बाद अपीरेंट वेलोसिटी विंड की ओ एस के अलोंग कितनी हो जाएगी, ये भी इसके साथ कितना एंगल बनाएगी, वन थर्टी फाइव बनाएगी इसके साथ। अब ये कैसे होगा, अब ये इसके अबाउट ले लोगे, ये भी एंगल कितना है आपके पास, नाइन्टी ये और फोर्टी फाइव ये ये वाला पूरा एंगल कितना हो जाएगा? वन थर्टी फाइव तो you sign दोनों की वैल्यू सेम होती है, यहाँ से आपके पास दोनों निकल जाएंगे। बस एक फॉर्मूला याद रखना है, एक्चुअल वेलोसिटी क्या है, देखिए जैसे ए की ए की विद रिस्पेक्ट टू बी बतानी है, ये रिजल्ट याद रखना। तो एक्चुअल इस एक्चुअल किसकी, बी की, किसके इक्वल होगी, मान लो ओ एक्स के अबाउट बता रहे हो, तो एक्चुअल किसकी, ए की ओ एक्स के अबाउट प्लस में रिवर्स किसकी, बी की ओ एक्स के अबाउट। ये रिजल्ट याद रखना है। अगर ये रिजल्ट याद हो गया तो इसके अलावा डाउट कोई नहीं आएगा। तो फिर वही स्केयरिंग एडिंग करके आप एंगल निकाल सकते हो इसका। हाँ जी, हो जाएगा। अब इसका हम थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं। थर्ड एग्जाम्पल भी बहुत ईजी है। थर्ड एग्जाम्पल क्या है, दो मोटर कार हैं, वो मूव कर रही हैं यूनिफॉर्मली। देखो स्टेटमेंट क्लियर है तो क्वेश्चंस में कुछ भी नहीं बचता। Motor car moving uniformly along two straight road, लेकिन जो स्ट्रेट रोड है उनके बीच का एंगल सिक्सटी डिग्री है। पहले तो एक्सिस बना लो, मान लो एक यहाँ मूव कर रही है और दूसरा उसके साथ सिक्सटी एंगल इतना बनेगा, और दोनों किस तरह से मूव कर रही हैं, इस तरह से कर रही हैं कि एक की स्पीड तो है बीस और दूसरे की कितनी है बारह, और दोनों के बीच का एंगल सिक्सटी बन गया डायग्राम। फर्स्ट जो है वो मूव कर रही है टूवर्ड्स, मतलब ओरिजिन के पास, जंक्शन के पास, और दूसरी जंक्शन से दूर। तो पहले की डायरेक्शन ये, दूसरे की डायरेक्शन ये। हमें क्या बताना है, Relative वेलोसिटी बतानी है फर्स्ट की विद रिस्पेक्ट टू सेकंड। तो क्या रिजल्ट यूज होगा, एक्चुअल वेलोसिटी फर्स्ट की is equals to, sorry actual velocity किसकी, सेकंड की is equals to actual velocity first की प्लस में रिवर्स वेलोसिटी किसकी, सेकंड की। तो यही रिजल्ट हमने यूज करना है। तो ओ एक्स के अबाउट बताओगे और दूसरी किसके अबाउट बताओगे, ओ वाई के, एक्सिस के अबाउट बताते हो आप। तो एक्चुअल वेलोसिटी किसकी, फर्स्ट की बतानी है अलोंग ओ एक्स, कितना बना रही है एक्चुअल वेलोसिटी फर्स्ट की, फर्स्ट कौन सी है, ये है, ये कौन सी है, सेकंड है। फर्स्ट की इसके अबाउट देखो डायरेक्शन चेंज है, अपोजिट आ रही है, इस साइड आ रही है, तो कितना एंगल बना रही है फर्स्ट अलोंग ओ एक्स के अबाउट, कितना बना रही है आपके पास, नेगेटिव है, माइनस ये उसकी वेलोसिटी है और कितना एंगल सिक्सटी, तो minus twenty cos sixty. Actual velocity first की, फर्स्ट की इसकी इसके अबाउट कितना एंगल बना रही है। अब ये जो आपकी फर्स्ट है, देखो अगर ये इसके साथ कितना बना रही है, माइनस कोस सिक्सटी बना रही है, तो एक्चुअल वेलोसिटी फर्स्ट की अलोंग इसके साथ, ये इसके साथ कितना एंगल बनाएगी, साइन ले लोगे बस और तो कुछ फर्क नहीं आएगा। फिर एक्चुअल वेलोसिटी सेकंड तो इसी अलोंग मूव कर रही है और इसी के अलोंग बतानी है, तो ट्वेल्व कोस जीरो, ये ट्वेल्व का मतलब क्या होता है, यहाँ पर ट्वेल्व कोस जीरो है। फिर एक्चुअल वेलोसिटी सेकंड कार की अगर ये ओ एक्स में मूव कर रही है तो ओ वाई में इसकी वेलोसिटी जीरो होगी, तो ये रिवर्स निकाल रखी है। तो रिजल्ट क्या होता है, रिजल्ट होता है हमें क्या निकालनी है, हमें निकालनी है find the relative velocity first की विद रिस्पेक्ट टू सेकंड। तो क्या होगा, एक्चुअल ऑफ किसकी, सेकंड की इक्वल टू किसकी, एक्चुअल फर्स्ट की प्लस रिवर्स सेकंड की, ये चीज होगी। तो एक्चुअल फर्स्ट की ओ एक्स के अबाउट, फर्स्ट की ओ एक्स के अबाउट, एक्चुअल निकालने के लिए मान लिया एक्चुअल नहीं दे रखा, वो ओ एक्स के साथ कितना एंगल बना रही है, थीटा बना रही है, तो कितना we cos theta, किसके बाद एक्चुअल फर्स्ट की, सॉरी सेकंड की बतानी है, तो एक्चुअल मान लिया जो सेकंड है वो इसके साथ थीटा एंगल बना रही है तो we cos theta, तो दूसरी डायरेक्शन में we sine theta आ जाएगा। एक्चुअल फर्स्ट की कितनी है, minus twenty cos sixty, minus twenty cos sixty plus में रिवर्स सेकंड की, रिवर्स सेकंड की कहाँ गया, रिवर्स वेलोसिटी सेकंड की माइनस ट्वेल्व, ये रहा, ठीक है जी। फिर v sine theta, actual velocity वही साइन की फॉर्म में ले लोगे तो यहाँ से आपका ओ वाई के लोगे। ये आपके पास क्या है, ये आपके पास ओ एक्स के अबाउट बता दिया, ये इन्होंने ओ वाई के अबाउट बता दिया, फिर वही सेम रिजल्ट निकालना, तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है जी। तो अब आप इसका फोर्थ एग्जाम्पल की मैं आपको स्टेटमेंट समझा देती हूँ सिर्फ एक बार एंगल तक, तो आप इसको बाकी खुद ट्राई करोगे। साइकिलिस्ट है, ट्रैवल कर रहा है टेन किलोमीटर पर आवर से, overtaking by a car, moving at a ten kilometre as they both arrive at a cross road, the cyclist keep straight on but motorcycle proceed along the road with make an angle theta. क्या कह रहा है, एक साइकिलिस्ट और कार जो मूव कर रहे हैं वो दोनों एक ही साइड मूव कर रहे हैं, जैसे यहाँ से उन्होंने मूव करना स्टार्ट करा, ठीक है। अब एक ऐसा जंक्शन आया कि कार वाले ने तो अपना चेंज कर लिया, लेकिन मूव साइकिलिस्ट उसी डायरेक्शन में मूव करता रहा। साइकिलिस्ट ट्रेवल कर रहा है टेन किलोमीटर पर आवर से, ओवरटेकन बाय the car, और कार जो है वो मूव कर रही है टेन रूट टू से, ठीक है। एक रोड पर आए, यहाँ पर आए तो साइकिलिस्ट क्या करता रहा, अब वहीं चलता रहा, लेकिन कार ने क्या करा, मोटर कार ने अपनी पोजीशन चेंज कर दी और क्या करा, देखो इस चीज़ को ध्यान से समझो, the cyclist keeps straight on, but जो मोटरिस्ट था वो proceed along the road, proceed कर गया, चेंज कर दी और रोड के साथ कितना एंगल बना दिया, 135 with his previous line, with his previous line, ये पहले वाली लाइन के साथ कितना एंगल बना रहा है, 135। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये वाली है, प्रीवियस लाइन के साथ 135 एंगल बना रहा है, ये पूरा पूरा 180 होता है तो बचा हुआ 45। हमें क्या बताना है, velocity and direction does the car appear to the cyclist.
तो कार किसके अपीयर टू साइकिलिस्ट बतानी है। तो क्या करोगे जिसके विद रिस्पेक्ट टू, तो एक्चुअल वेलोसिटी साइकिलिस्ट की appear to cyclist, actual velocity cyclist is equals to actual velocity car plus में रिवर्स वेलोसिटी साइकिलिस्ट की, वही निकालनी है। तो मान लिया देखो लेफ्ट साइकिलिस्ट और कार इनिशियली इसके लिए मूव कर रहे थे, क्रॉस करा उन्होंने ओ रोड को, तो साइकिलिस्ट तो ओ एक्स में ही चलता रहा, लेकिन कार किसके लॉन्ग हो गया इसके साथ, ये इसके साथ 135 बना रहा तो इसके साथ कितना बनाएगा 45 डिग्री। We मान लिया वही रिलेटिव वेलोसिटी है कार की with respect to cyclist make an angle theta, वही एक्चुअल वेलोसिटी जिसको रिलेटिव को हम एक्चुअल वेलोसिटी बोलते हैं, मान लिया कि वो थीटा एंगल बना रही है, रिजल्टेंट जिसको हम मानते हैं। तो v cos theta, v cos theta क्या है, एक्चुअल कार की वेलोसिटी ले रखी है। V cos theta, v is the actual, sorry v is the relative velocity car की विद रिस्पेक्ट टू साइकिलिस्ट, किसके इक्वल होगा, तो कार की कितना एंगल बना रही है इसके साथ, तो ten root two plus cos forty five और रिवर्स वेलोसिटी साइकिल की, क्योंकि अपीयर टू साइकिलिस्ट, तो ये एक्चुअल वेलोसिटी साइकिल की मान ली इक्वल टू किसके, एक्चुअल वेलोसिटी कार की प्लस रिवर्स वेलोसिटी किसकी, साइकिल की। एक्चुअल वेलोसिटी कार की ओ एक्स के अबाउट कितनी, ten root two cos forty five plus में रिवर्स वेलोसिटी साइकिल की माइनस टेन, ठीक है। तो v sine theta actual velocity car की इसके अबाउट, एक्चुअल वेलोसिटी कार की इसके अबाउट, बस v sine sine ले लेंगे कॉस की जगह, तो cos root cos root two sine forty five और इसके अबाउट इसकी वेलोसिटी कितनी है, ज़ीरो है। तो यहाँ से इसके बाद ये क्वेश्चन आपका सोल्व हो जाएगा, ठीक है जी। तो आप इसके अब चार तक क्वेश्चन ट्राई करना, जो इसके बचे हुए क्वेश्चन हैं वो हम इसके नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.